Good evening everybody, a very good evening to all of you बच्चों। So I am back on the Kreatryx YouTube channel with the Raftaar series for GATE 2022 lecture number 16, जिसके अंदर की हम डिस्कस करने वाले हैं सर्जेस से रिलेटेड क्वेश्चंस और सर्जेस से रिलेटेड कॉन्सेप्ट। तो इस लेक्चर के बाद बेटा आपका सर्जेस का कॉन्सेप्ट बहुत ही बढ़िया तरीके से तैयार हो जाएगा, आप सारे क्वेश्चन बना पाओगे, दैट इज अ गारंटी। तो जल्दी से बेटा एक बार लाइक कर देंगे, ज्यादा से ज्यादा बच्चों से शेयर कर देंगे, सबको बता देंगे कि अंकित सर लाइव आ चुके हैं, they have to join me live in this Raftaar series. तो जल्दी से फटाफट बता दीजिए बेटा चैट में कैसे हो आप लोग, कैसी चल रही है तैयारी, एंजॉय कर रहे हो या नहीं कर रहे हो। और जो बच्चे आज अटेंड करेंगे, मैं एक चीज बता दूं बेटा, they are the most committed student जो कि फेस्टिव सीजन के अंदर भी अपनी क्लासेस को स्किप नहीं कर रहे हैं, और इससे बेहतर कमिटमेंट का प्रूफ कुछ नहीं हो सकता, इससे ज्यादा कंसिस्टेंसी का प्रूफ कुछ नहीं हो सकता, and that is really really commendable. तो जल्दी से बेटा आ जाइए सभी लोग, जिन लोगों को एक क्लास अटेंड करनी है, ज्यादा से ज्यादा स्टूडेंट्स को इन्फॉर्म कर दो अपने ग्रुप के अंदर। कम ऑन एवरीवन, चलो तो शुरू करते हैं और आज का session. Let me start by first introducing myself. My name is Ankit Goyal. I got all India rank 1 twice in GATE in 2014 and 2018. I was awarded gold medal by President of India himself in the year 2013 when I graduated from IIT. Till date, I have trained over 2 lakh aspirants for GATE and DSE, and currently I am working as an director at Unacademy for GATE department. अब मेरे बारे में ये सारी बातें मेरे सभी स्टूडेंट्स जानते हैं, लेकिन मैं बच्चों हमेशा कहता हूं सबसे इंपॉर्टेंट क्या है, इंपॉर्टेंट है इस टीम का एफर्ट और इस टीम का काम। अगर आप इस टीम का काम देखोगे, they are the most hard working people जो कि ज्यादा से ज्यादा इनिशिएटिव आपके लिए लेके आते हैं और ये मेक श्योर करते हैं ना कि आप लोग हमेशा सबसे आगे रहें। और इसके लिए हमारे इनिशिएटिव बेटा यूट्यूब के अलावा अनअकैडमी ऐप पे भी आते हैं, तो अनअकैडमी ऐप आप लोग इंस्टॉल कर लीजिए and then you can access all the free initiatives simply using the code Ankit ESE. Other than this बेटा इस लिंक पे अगर आप लोग जाओगे तो मेरी सारी स्पेशल क्लासेस पाओगे। यहां पे जाकर के ना आपको क्या करना है, अपकमिंग में जाना है और यहां पे आप देखोगे ना अभी डेली शाम सवा सात बजे मैं स्पेशल क्लास लेता हूं। आज और कल तो नहीं होगी, परसों से फिर हम कंटिन्यू करेंगे। तो यहां पे बेटा आपको मेरी सभी स्पेशल क्लासेस देखने का मौका मिलेगा। और जो मैं पहले भी ले चुका हूं पीएसयू के क्वेश्चंस, GATE के लिए question, previous year question, marathon session, सारी चीजें आपको एक जगह पे मिल जाएंगी। ठीक है, तो चलिए आज शुरू करते हैं। आशुतोष का क्वेश्चन है, सर एचपीसीएल का इंटरव्यू गाइडेंस कब मिलेगा? बेटा क्वेश्चन का जो तुम्हारा लैंग्वेज है उस अनुसार तो मैंने आपको जो है एक तरीके से कमिट कर दिया है कि मैं गाइड करूँगा, बस डेट अनाउंस करने का इंतजार है। हैं जी, अब ऐसा तो कुछ नहीं हुआ, क्योंकि मेरे को तो ऐसी कोई चीज़ याद नहीं आती कि मैंने कमिट किया था कि हम लोग एचपीसीएल का इंटरव्यू गाइडेंस प्रोवाइड करने वाले हैं। और दूसरी बात ये भी है यार कि देखो बच्चे आते नहीं हैं, कोई भी नया इनिशिएटिव ले आओ, एक आध दिन आते हैं, कुछ खास आते नहीं हैं, तो I don't think there is any point of any new initiative. Shivam देखो, अगर आप डेली एक घंटा स्पेयर कर सकते हो without affecting your GATE preparation, तो आप यूपीपीसीएल के लिए एक घंटा दे दो। और अगर नहीं दे सकते, लगता है कि भाई इतना टाइम मेरे पास नहीं बचेगा, मेरी gate preparation इंपैक्ट होगी, तो रहने दो, ठीक है। चल शुरू करते हैं भाई, surges in a transmission line. Surges in a transmission line. तो बेटा सर्जेस क्या होते हैं? सर्जेस क्या होता है? जब सडनली transmission line पे एक हाई वोल्टेज पैदा हो जाता है and it travels just like a wave on a transmission line, that is termed as a surge. तो सर्ज कुछ भी नहीं है, एक हाई वोल्टेज है। सर ये हाई वोल्टेज किस कारण से आ सकता है? बेटा ये आ सकता है लाइटनिंग की वजह से। जब भी लाइटनिंग एक transmission line को स्ट्राइक करेगी तो वहां पे एक हाई वोल्टेज इंड्यूस हो सकता है and that will travel as a forward wave and a backward wave, as a incident wave and as a reflected wave, and that is called as a surge. अब देखो जो हमारा session 15 था, जो हमने कल session कंडक्ट किया था, उसके अंदर मैंने आपसे वेव के बारे में बात भी की थी कि transmission line में जो वोल्टेज और करंट होते हैं उनका वेव नेचर होता है। अब अगर यही चीज हम लोग सोचें, सर्जेस क्या है, हाई वोल्टेज इंड्यूस हुए हैं और इनका भी वेव नेचर है and they propagate in a transmission line. अब सडनली वोल्टेज हाई होने के कारण, सडनली वोल्टेज हाई होने के कारण इनको हम दिखाते हैं as a step function. Step function क्या होता है बेटा? स्टेप फंक्शन होता है जब सडनली कभी एक वोल्टेज इंक्रीज हो जाए या कोई फंक्शन जीरो से एकदम हाई वैल्यू पे सडनली चढ़ जाए, that is called as a step function. But practically क्या होता है, practically they have a certain slope. क्योंकि देखो यार वोल्टेज भी इंस्टेंटली तो नहीं बढ़ सकती ना, हो सकता है मिली सेकेंड में बढ़े, हो सकता है नैनो सेकेंड में बढ़े, बट ग्रेजुअली बढ़ेगी and that is why they will have a certain slope. अब सर्जेस की स्टडी हमेशा बेटा की जाती है लॉन्ग transmission line में, क्योंकि जैसा मैंने आपको बताया इनका नेचर होता है वेव नेचर, और वेव्स की स्टडी हमेशा होती है लॉन्ग transmission line में। कहने का तात्पर्य यहां पे यह है बेटा कि सर्जेस के अंदर we will make use of distributed model, है ना, लम्प्ड पैरामीटर्स यूज नहीं करेंगे, we will make use of distributed model of our transmission line. अब वेव प्रोपोगेशन फिनोमिना की जब हम बात करते हैं तो सर्जेस जो होते हैं ना transmission line के अंदर वेव की तरह प्रोपोगेट करते हैं। यहां पे जो सर्ज होता है, surge is nothing but a step function, इस टाइप से हम दिखाते हैं।
और जब हम यहां पे एनालाइज करते हैं बेटा, जब हम यहां पे एनालाइज करते हैं तो क्या होता है ना, सर्जेस में जो डिफरेंशियल इक्वेशन बनती है, that differential equation is that of a wave. यानी जो वेव्स के लिए डिफरेंशियल इक्वेशन डिफाइंड है, सेम डिफरेंशियल इक्वेशन हमारी सर्जेस में बन जाती है, इसीलिए हम कहते भी हैं सर्जेस हैव वेव नेचर। तो देखो ये फंक्शन बनता है भाई कि del square F by del x square is equal to one by V square del square F by del T square. ये होता है वेव इक्वेशन, और यहां पे v होता है वेलोसिटी ऑफ वेव प्रोपोगेशन। कितनी तेजी से एक transmission line के अंदर वेव आगे बढ़ती है, दैट इज v। तो ये जो फंक्शन आपका आ रहा है बेटा, ये जो फंक्शन आ रहा है that is a wave equation. और ऐसा ही कुछ डिफरेंशियल इक्वेशन जब हम डिराइव करते हैं तो हमारे पास आता है transmission line में सर्जेस के लिए। तो transmission line में जब हम सर्जेस के लिए देखते हैं बेटा, तो हमारे पास इक्वेशन आता है del square F by del x square is L C into del square F by del T square. इन दोनों को अगर हम, इन दोनों को अगर हम कंपेयर करें तो वन बाय वी स्क्वायर होगा एल सी, वी होगा one by root L C, V होगा one by root L C. Vishal पूछ रहे हैं वेव का यूनिट होता है क्या? बेटा वेव एक क्वांटिटी है, एक, अ, वेव एक एलिमेंट है। इस तरह सोचो, जैसे अब मैं कहूं मेरे रूम के अंदर एक टेबल है, तो टेबल का यूनिट होगा क्या? चेयर है, चेयर का यूनिट होगा क्या? नहीं। ये सारे क्या हैं? ये सारे एलिमेंट्स हैं, ये सारे एंटिटीज हैं। Wave is not a quantity. Voltage एक वेव की तरह चल रहा है तो वोल्टेज की क्वांटिटी है वोल्ट, है ना, यूनिट है वोल्ट। करंट एक वेव नेचर एग्जिबिट कर रहा है तो करंट की यूनिट है एम्पियर, लेकिन वेव की यूनिट नहीं हो सकती। वेव इज अ एंटिटी, है ना, वेव क्या है? एक एंटिटी है। बात समझ में आया? चलो जी, बहुत ही बढ़िया। अब क्या होता है बेटा, जब हम वेव नेचर देखते हैं सर्जेस का, जब हम वेव नेचर देखते हैं, जस्ट अ मिनट बेटा, ये कोई जो है स्पैमिंग कर रहा है चैनल पे, शायद तुम लोगों को नहीं दिख रहा होगा। चलो हाँ जी, जब हम सर्जेस का वेव नेचर देखते हैं ना, तो उसके अंदर दो तरह की वेव निकल के आती हैं। One is your forward wave and the other one is your backward wave. Forward wave क्या होती है? जो सेंडिंग एंड से रिसीविंग एंड की तरफ बढ़ती है, और बैकवर्ड वेव क्या होती है? जो रिसीविंग से सेंडिंग की तरफ बढ़ती है। तो यहां पे बेटा दो वेव निकल के आती हैं, फॉरवर्ड यानी सेंडिंग टू रिसीविंग and backward is receiving to sending. अब यहां पे हम क्या करते हैं ना, यहां पे समझिएगा इस बात को बेटा, हम ये कहते हैं सर वेव का मतलब होता है एनर्जी, एनर्जी सेंडिंग से रिसीविंग जाए समझ आता है क्योंकि सेंडिंग एंड पे सोर्स लगा है और रिसीविंग एंड पे लोड। लेकिन सर ये एनर्जी रिसीविंग से सेंडिंग कैसे जा रही है, रिसीविंग एंड पे थोड़ी ना मैंने कोई सोर्स लगा के रखा है। तो बेटा इसका सिंपल सा लॉजिक है रिफ्लेक्शन। जब कोई एनर्जी सेंडिंग से रिसीविंग जाती है या कोई वेव सेंडिंग से रिसीविंग जाती है तो रिसीविंग एंड पे टकरा के उसका कुछ ना कुछ पार्ट वापस आता है and that is the backward wave. तो जो फॉरवर्ड वेव दिख रही है ना बेटा, ये जो फॉरवर्ड वेव है this is your incident wave, incident है, और ये जो बैकवर्ड है this is your reflected wave, ये क्या है, रिफ्लेक्टेड है। तो इसीलिए इंसिडेंट वेव जो है वो सोर्स से लोड की तरफ जाती है, वहां पे लोड कुछ एनर्जी को एब्जॉर्ब करता है और कुछ एनर्जी को वापस लौटा देता है, दैट इज योर रिफ्लेक्टेड। अब यहां देखो यार, ओपन सर्किटेड transmission line की अगर बात करें, यानी कि यहां पे हमने एक लॉसलेस लाइन ले रखी है, इस लॉसलेस लाइन को यहां पे हमने कर रखा है ओपन सर्किट। अब बेटा इससे पहले मैं इसका आपको वेव नेचर दिखाऊं, मैं आपको एक चीज और बता दूं। From wave analysis of surges, surges को वेव की तरह एनालाइज करने के बाद हमें क्या-क्या चीजें समझ आ जाती हैं। हमें यह समझ आ जाता है कि भाई सर्ज की जो वेलोसिटी है that is one by root over L C, ये मैंने आपको कल क्वेश्चन भी कराए थे इस पे, किलोमीटर पर सेकेंड। हमें यह समझ आ जाता है forward voltage by forward current आता है Z C which is root over L by C ohms. Backward voltage by backward current जो होता है that is minus Z C, ठीक है। तो यानी कि फॉरवर्ड करंट और वोल्टेज, फॉरवर्ड करंट और वोल्टेज सेम फेज में आते हैं, जबकि बैकवर्ड करंट और वोल्टेज अपोजिट फेज में आते हैं। बैकवर्ड करंट और वोल्टेज अपोजिट फेज में आते हैं। तो ही देखो प्रैक्टिकली तो yes there must be incident and reflected wave in every system, लेकिन क्या होता है जब हम सिस्टम की मॉडलिंग करते हैं और उसे लंप कर देते हैं, लंप कर देने से क्या होता है ना, डिस्टेंस वाला पार्ट गायब हो जाता है। यानी अगर एक वायर का पूरा का पूरा रेजिस्टेंस हम लोग एक पॉइंट पे कॉन्सेंट्रेटेड मान लें तो वायर के लेंथ का सिग्निफिकेंस खत्म हो जाता है और वहां वेव नेचर नहीं पढ़ा जा सकता। देखो वेव पढ़ने के लिए दो तरह के वेरिएशन होना बहुत जरूरी है, स्पेस एंड टाइम।
अब आप एसी में टाइम का फंक्शन तो ले लेते हो वीएम साइन ओमेगा टी, लेकिन डिस्टेंस का फंक्शन आप तभी बना सकते हो जब आप मॉडल कैसा रखो, डिस्ट्रीब्यूटेड। तो सर डिस्ट्रीब्यूटेड ही लेते हैं ना, मजा आएगा। अरे भाई डिस्ट्रीब्यूटेड ले तो लोगे, लेकिन डिस्ट्रीब्यूटेड में क्या होता है, तुम्हारा जो जनरल नेटवर्क एनालिसिस है ना वो सारा का सारा फेल हो जाता है, वो सारा का सारा बेटा फेल हो जाता है। समझ रहे हो मेरी बात? इसीलिए हम लोग डिस्ट्रीब्यूटेड एनालिसिस करने से बचते हैं ताकि हमारे जो नेटवर्क के लॉज हैं वो लग पाएं, और वो सारे किसके लिए वैलिड हैं, लम्प्ड के लिए। अब देखो बेटा t इक्वल टू जीरो प्लस पे यहां पे क्या हुआ है ना, यहां पे सर्ज ओरिजिनेट हुआ है, surge originates at sending end, sending end पे सर्ज उत्पन्न हुआ है, शुरू हुआ है, ठीक है जी। अब यहां पे देखो बेटा एक चीज और होती है जिसको हम कहते हैं बाउंड्री कंडीशन। बाउंड्री कंडीशन क्या कहती है? बाउंड्री कंडीशन ये कहती है ये जो वोल्टेज और करंट है ना, ये x में कॉन्टिन्यूअस फंक्शन होते हैं, यानी कि they can not change suddenly with the distance. तो इसीलिए हम क्या कहते हैं कि भाई ये जो आपका रिसीविंग एंड है x इक्वल टू एल, हम ये कहते हैं कि x इक्वल टू एल माइनस और एल प्लस पे वोल्टेज सेम आना चाहिए, है ना, वोल्टेज आपका सेम आना चाहिए। अब लेफ्ट साइड पे कौन सी कौन सी वेव होती है, इंसिडेंट, और एक होती है रिफ्लेक्टेड, और इधर जो जाती है ना वो होती है ट्रांसमिटेड। तो हम ऐसा कह देते हैं लेफ्ट में इंसिडेंट प्लस रिफ्लेक्टेड जो वोल्टेज है वो राइट में जो ट्रांसमिटेड है उसके बराबर होने वाली है। सेम वे में incident current plus reflected current is equal to transmitted current, ठीक है। तो लेफ्ट साइड पे जो वोल्टेज और करंट की वैल्यू आएगी वही राइट साइड पे आएगी। अब देखो यहां पे राइट साइड पे ओपन सर्किट होने के कारण आई ट्रांसमिटेड इज जीरो, इस कारण से I reflected will be equal to minus I incident. अब देखो बेटा सर्ज आपका स्टार्ट हो गया टी जीरो पे सेंडिंग एंड पे। अब ये सर्ज प्रोपोगेट करना स्टार्ट करेगा टुवर्ड्स द रिसीविंग एंड। अब transmission line की पूरी लेंथ ट्रेवल करने में इसको कुछ ना कुछ टाइम जरूर लगेगा, and that time is capital T. तो कैपिटल टी क्या होता है, लेंथ बाय वेलोसिटी V is usually equal to C, है ना। कल भी हमने देखा था ना, वेव का जो वेलोसिटी आता है वो लाइट के स्पीड के अप्रोक्सीमेटली बराबर आता है। अब यहाँ पे देखो क्या हुआ, पूरी लाइन में वोल्टेज V हो चुकी है, पूरी लाइन के अंदर करंट आपका I हो चुका है। अब जब बेटा वेव रिसीविंग एंड पे पहुँचती है तब वहाँ से रिफ्लेक्शन स्टार्ट होता है। जैसे कि अगर लाइट है, लाइट जब किसी सरफेस से टकराती है तो उस सरफेस से वो बाउंस बैक करती है, रिफ्लेक्ट होती है। सेम वे में मेरी ये जो वेव गई रिसीविंग एंड पे जाके वहाँ से रिफ्लेक्शन स्टार्ट करेगी। अब हमने ये बोला reflected current is equal to minus of incident current, तो इसीलिए रिफ्लेक्टेड करंट कितना बना, माइनस आई। अब इंसिडेंट था आई, रिफ्लेक्टेड है माइनस आई। माइनस आई जहाँ जहाँ तक आई के साथ सुपर इंपोज हो जाएगा वहाँ पे ये टोटल करंट को जीरो एम्पियर कर देगा। अभी आपने ये बोला बेटा कि फॉरवर्ड वोल्टेज और करंट सेम फेज में होते हैं, इसीलिए अगर फॉरवर्ड वोल्टेज पॉजिटिव थी तो फॉरवर्ड करंट भी पॉजिटिव था। लेकिन बैकवर्ड वोल्टेज और करंट अपोजिट फेज में होते हैं, तो बैकवर्ड करंट अगर नेगेटिव है तो बैकवर्ड वोल्टेज क्या होगी, पॉजिटिव। सोच के देखिए, फॉरवर्ड में करंट और वोल्टेज सेम फेज में थे तो करंट और वोल्टेज दोनों पॉजिटिव थे। बैकवर्ड में वोल्टेज और करंट अपोजिट फेज में होते हैं तो करंट नेगेटिव है तो वोल्टेज पॉजिटिव है। अब इंसिडेंट वोल्टेज भी पॉजिटिव थी, रिफ्लेक्टेड भी पॉजिटिव है। रिफ्लेक्टेड जहाँ जहाँ तक पहुंचेगी वहाँ पे वो वोल्टेज को कर देगी दुगना, यानी टू we, यानी टू we. अब जैसे बेटा अगर दिल्ली से बैंगलोर 36 घंटे लगते हैं ट्रेन से, तो बैंगलोर से दिल्ली भी 36 घंटे लगेंगे। ऐसे ही वेव को सेंडिंग से रिसीविंग आने में अगर टी टाइम लगा था तो रिसीविंग से सेंडिंग जाने में भी वापस से टी टाइम लगेगा। तो टू टी टाइम पे रिफ्लेक्टेड वेव पहुँच गई होगी सेंडिंग एंड पे और वोल्टेज हो गई होगी ओवरऑल टू we. Reflected current भी पहुँच गया होगा सेंडिंग एंड पे, वहाँ पे भी टोटल करंट हो गया होगा फिर जीरो। समझ में आ रही है बात? तो हमने जैसे बोला टी टाइम पे हम सेंडिंग से रिसीविंग आ चुके थे, तो टू टी टाइम पे रिसीविंग से सेंडिंग भी जा चुके थे। अब लेकिन बेटा सेंडिंग एंड पे मैंने वोल्टेज शो कर रखा है वी। अब अगर मैं कह दूँगा टू we, अगर मैं कह दूँगा टू we तो ये केवीएल का उल्लंघन हो जाएगा, है ना, केवीएल का वॉयलेशन हो जाएगा। इसके लिए हमें अगर वोल्टेज V रखना है तो एक और फॉरवर्ड वेव चलानी पड़ेगी, एक और वेव को सेंडिंग से रिसीविंग भेजना पड़ेगा जिसकी वैल्यू होगी माइनस वी। माइनस वी क्यों? क्योंकि टू we और माइनस वी मिल करके बनेंगे वी, वी बनेंगे। आ, बेटा सर्ज लेंथ पे डिपेंड नहीं करता। सर्ज फिर वही बात है, सर्ज कोई एक क्वांटिटी थोड़ी है, सर्ज एक प्रोसेस है, सर्ज एक प्रोसेस है, ठीक है।
तो मेरे भाई एक चीज समझना, surge is not dependent on the length, लेकिन वेव अगर देखना है, सर्ज इज अ वेव, और वेव की स्टडी के लिए डिस्टेंस और टाइम ये दो वेरिएशन पढ़ने पड़ते हैं, तो इसीलिए वहां पे डिस्टेंस देखना जरूरी है। अब भाई एक और फॉरवर्ड वेव चली माइनस वी की, अब ये जहां जहां तक पहुंचेगी वहां तक ये टू वी को बना देगी वी। अब फॉरवर्ड वोल्टेज अगर माइनस वी तो forward current minus I, forward voltage and current are in same phase, है ना, forward voltage and current have same phase. तो फॉरवर्ड वोल्टेज अगर नेगेटिव तो फॉरवर्ड करंट भी नेगेटिव। अब फिर से टी टाइम लगेगा दोबारा रिसीविंग एंड पे पहुंचने में, तो थ्री टी टाइम पे क्या होगा, पूरी लाइन का वोल्टेज we हो जाएगा और पूरी लाइन का करंट माइनस आई हो जाएगा। अब आप रिसीविंग पे पहुंच गए, रिसीविंग पे आपने क्या बोला था बेटा कि reflected current is negative of incident current. अगर इंसिडेंट माइनस आई आया तो रिफ्लेक्टेड प्लस आई आएगा, टोटल करंट हो जाएगा जीरो, टोटल हो जाएगा जीरो, है ना, टोटल हो जाएगा जीरो। तो बेटा यहां पे जब ये रिफ्लेक्टेड करंट आई आ रहा है तो रिफ्लेक्टेड वोल्टेज इसका नेगेटिव होगी, रिफ्लेक्टेड वोल्टेज नेगेटिव होगी यानी माइनस वी। अब वी जहां जहां माइनस वी से ओवरलैप करेगा वहां पे टोटल हो जाएगा जीरो। समझे? जब जब बेटा फॉरवर्ड वोल्टेज या करंट रिसीविंग एंड पे पहुंचते हैं तो रिफ्लेक्शन शुरू होता है, तो माइनस आई का रिफ्लेक्शन हुआ आई, ये बैकवर्ड था तो बैकवर्ड में करंट और वोल्टेज अपोजिट होते हैं, तो करंट I है तो रिफ्लेक्टेड वोल्टेज माइनस वी है। तो फोर टी पे पूरी लाइन का वोल्टेज जीरो, पूरी लाइन का करंट भी जीरो, यानी सर्ज इज ओवर। तो यहां पे ओपन सर्किटेड लाइन के अंदर क्या होता है बेटा, फोर टी पे जाके आपका सर्ज खत्म हो जाता है। That is what happens when we talk about a open circuited line. अब देखो यहां पे ये जो कोएफिशिएंट निकाले जाते हैं ये at t equal to T plus निकाले जाते हैं, यानी फर्स्ट रिफ्लेक्शन के टाइम पे, जब पहली पहली बार आप रिसीविंग एंड पे पहुंचे थे तब। अब देखो यार कोएफिशिएंट ऑफ रिफ्रैक्शन या फिर इसको कह सकते हो ट्रांसमिशन, ट्रांसमिशन। अब ट्रांसमिटेड करंट तो जीरो था भाई क्योंकि लाइन ओपन सर्किटेड थी, तो रिफ्रैक्टेड करंट या transmitted current upon incident current is zero by I, that is zero. Coefficient of reflection, reflected current by incident current यानी minus I by I, minus I by I is minus one. बेटा लाइटनिंग की वजह से जो सर्जेस आते हैं they are treated as DC, ठीक है।
अब इसके बाद देखिए भाई, इसके बाद देखिए वोल्टेज कोएफिशिएंट की बात करें अगर, तो रिफ्रैक्टेड करंट जीरो था, लेकिन रिफ्रैक्टेड वोल्टेज क्या थी, टू वी थी, तो two V by V is actually two, it is actually two. Reflected current minus I था, लेकिन रिफ्लेक्टेड वोल्टेज वी थी, तो V by V is one, V by V is one. तो इस तरह से निकाल लेते हैं। कब निकालते हैं? टी प्लस पे, जब पहली बार इंसिडेंट वेव रिफ्लेक्टेड पे पहुंचती है। अगला केस ऐसे ही होता है बेटा, short circuited line. Short circuited line में क्या होता है, जहां शॉर्ट सर्किट है वहां वोल्टेज जीरो होती है, तो ट्रांसमिटेड वोल्टेज जीरो होने के कारण reflected voltage is negative of the incident voltage. अगर रिफ्लेक्टेड वोल्टेज नेगेटिव है इंसिडेंट वोल्टेज का, तब यहां पे क्या होगा, और चलो इतना ही रखते हैं अभी तो, तो ये आएगा। अब देखो सर्ज पहले की तरह बेटा स्टार्ट हुआ जीरो प्लस पे, वोल्टेज और करंट ने बढ़ना स्टार्ट किया सेंडिंग से रिसीविंग की तरफ, करेक्ट। ये वोल्टेज और करंट चल पड़े सेंडिंग से रिसीविंग। अरे भाई इंपल्स नहीं होता, क्या होता है, कोई भी सर्ज एक रेक्टेंगुलर पल्स होता है बहुत शॉर्ट ड्यूरेशन का, लेकिन हम लोग मॉडल कर रहे हैं उसे यूनिट स्टेप से, क्योंकि आप जानते हो रेक्टेंगुलर फंक्शन वैसे भी दो यूनिट स्टेप से बनाया जा सकता है, तो अगर यूनिट स्टेप के लिए एनालिसिस कर लें तो रेक्टेंगल के लिए तो हो ही सकता है। अब t इक्वल टू टी पे बेटा क्या हो रहा है ना, पूरी लाइन का वोल्टेज V हो जा रहा है, पूरी लाइन का करंट I हो जा रहा है। यहां पे कैपिटल T था, यहां पे कैपिटल T क्या था, L by V। बेटा सर्जेस ओवर वोल्टेजेस होते हैं ध्रुव, ओवर वोल्टेज क्या करता है, वो इंसुलेशन को डैमेज कर सकता है। जो टावर और कंडक्टर के बीच में इंसुलेटर लगा है, हाई वोल्टेज उसे बर्बाद कर सकती है। अब भाई देखो, आपने ये बोला था ना reflected voltage is negative of incident, तो जब ये इंसिडेंट वेव रिसीविंग एंड पे पहुंची तो वहां से एक रिफ्लेक्टेड वेव चली माइनस we की, और जहां जहां पे ये पहुंचेगी, जहां जहां पे ये पहुंचेगी वहां पे टोटल हो जाएगा जीरो। रिफ्लेक्टेड वोल्टेज अगर नेगेटिव है, रिफ्लेक्टेड वोल्टेज अगर नेगेटिव है तो रिफ्लेक्टेड करंट आपका पॉजिटिव आएगा, क्योंकि बैकवर्ड वोल्टेज एंड करंट हमेशा अपोजिट होते हैं, है ना। तो अगर ये माइनस वी है तो वो प्लस आई है। अरे भाई क्या बताऊं मैं तुम्हें, अभी तो ध्रुव एक्स क्लैशर तुम्हारा आंसर दिया मैंने लाइटनिंग इंपल्स वाले का, वीडियो पीछे करके सुनो ध्यान से। तो बेटा जहां जहां ये आई पहुंचेगा वहां वहां पे टोटल हो जाएगा टू आई, वहां वहां पे टोटल हो जाएगा टू आई, ठीक है। अब देखो क्या होगा, टू टी टाइम पे, टू टी टाइम पे वेव पहुंच चुकी होगी सेंडिंग एंड, तो टोटल वोल्टेज हो चुका होगा जीरो और टोटल करंट हो चुका होगा टू आई, टोटल करंट हो चुका होगा टू आई।
भाई ये क्या चल रहा है, ये क्यूए सेशन चल रहा है क्या? रैंडमली पूछे जा रहे हो, पूछे जा रहे हो, पूछे जा रहे हो, हैं भाई? अब देखो क्या होगा बेटा, अब यहाँ पे आपकी वोल्टेज जीरो हो चुकी, लेकिन सेंडिंग एंड पे हमने क्या लगाया था, एक वोल्टेज सोर्स दिखाया था V का। तो अगर जीरो वोल्टेज ले लेंगे तो केवीएल वॉयलेट हो जाएगा, इसीलिए हमें क्या दिखाना पड़ेगा, एक और फॉरवर्ड वेव V का टू सेटिस्फाई केवीएल। अगर फॉरवर्ड वोल्टेज V जा रही है तो फॉरवर्ड करंट I जाएगा, क्योंकि फॉरवर्ड वोल्टेज और करंट दोनों सेम फेज में होते हैं। तो भाई यहाँ पे अगर I जाएगा तो टू आई और I मिलके बन जाएँगे थ्री आई। क्या बन गया, थ्री आई। ठीक है, अब यहाँ पे क्या हुआ बेटा, टोटल वोल्टेज थ्री टी टाइम पे लाइन की वोल्टेज हो गई V और करंट हो गया थ्री आई। अब फिर से जब ये, अ, फॉरवर्ड वेव रिसीविंग एंड पे पहुंचेगी फिर से रिफ्लेक्शन होगा, तो यहाँ पे फिर से reflected wave is negative of incident voltage. तो इंसिडेंट V थी तो रिफ्लेक्टेड I माइनस वी जहाँ तक पहुँच जाएगी टोटल कर देगी जीरो। अब बैकवर्ड वोल्टेज अगर माइनस वी है, बैकवर्ड वोल्टेज अगर माइनस वी है तो बैकवर्ड करंट प्लस आई होगा, क्योंकि दोनों हमेशा अपोजिट साइन के होते हैं। Forward current and voltage same sign, backward current and voltage opposite sign. Three I और आई मिलके बनेगा फोर आई। तो T इक्वल टू फोर्टी पे क्या होगा, पूरी लाइन का वोल्टेज जीरो, करंट फोर आई। तो यहाँ बेटा लाइन का वोल्टेज और करंट दोनों जीरो नहीं बना, ओपन सर्किटेड लाइन की तरह है। तो यहाँ पे लाइन अपनी ओरिजिनल कंडीशन में नहीं जाती है, यहाँ समय के साथ करंट बिल्डअप होता जाता है, which can eventually be very very harmful for the transmission line. अब यहाँ देखो करंट और वोल्टेज के कोएफिशिएंट बेटा एक्सचेंज हो जाते हैं, एक्सचेंज हो जाते हैं। तो यहाँ पे कोएफिशिएंट ऑफ रिफ्लेक्शन करंट में आता है टू, कोएफिशिएंट ऑफ रिफ्लेक्शन आता है यहाँ पे आपका वन। क्या आता है, वन। फिर वोल्टेज कोएफिशिएंट में कोएफिशिएंट ऑफ रिफ्लेक्शन आता है जीरो और रिफ्लेक्शन आता है माइनस वन। ठीक है, एक दूसरे के डुअल ही तो हैं। अब जब देखो थेवेनिन इक्विवेलेंट बनाते हैं ना, तो बेटा ये फर्स्ट रिफ्लेक्शन पे बनता है, यानी कि थेवेनिन इक्विवेलेंट कब बनता है, टी प्लस पे, टी प्लस पे। और ये किसके लिए बनता है, Thevenin equivalent for transmitted voltage and current, Thevenin equivalent for transmitted wave, ये ट्रांसमिटेड वेव के लिए बनता है।
ठीक है जी। अब क्या होता है बेटा, यहां पे V होता है इंसिडेंट वोल्टेज और यहां सोर्स बनता है 2V का। थेवेनिन वोल्टेज होती है 2V, where V is the incident voltage, और Z थेवेनिन होता है ZC। ZC, ZC क्या है? Surge impedance of medium in which wave travels. अभी समझाता हूं ये चीज भी, इन विच वेव ट्रेवल्स, ठीक है। और ZL होता है भाई आपका surge impedance of medium in which wave is to be transmitted, जिसके अंदर वेव घुसेगी, ठीक है, जिसके अंदर वेव घुसेगी दैट इज ZL, और जिसके अंदर चली आ रही है दैट इज ZC, ठीक है जी। अब यहां पे क्या होगा भाई, यहां पे V2 हो जाएगा 2V ZL by ZL plus ZC, ये हो जाता है वोल्टेज डिवीजन के अनुसार, ये आ जाएगा ट्रांसमिटेड वोल्टेज भाई, ट्रांसमिटेड वोल्टेज हो जाएगा ये। ये बात क्लियर है? If reactance is made zero then power transmitted is infinity. बेटा रेजिस्टेंस कहां गया? तुम ये कह रहे हो कि भाई रेजिस्टेंस तो था ही नहीं, अब रिएक्टेंस मैंने वैसे जीरो कर दिया। अरे जब बीच में ना रेजिस्टेंस है ना रिएक्टेंस, तो करंट फ्लो कैसे कर रहा है विश्वजीत? बीच में इंपिडेंस तो होना चाहिए ना दो पॉइंट के, तभी तो करंट एग्जिस्ट करेगा। डीसी सर्किट में बेटा ZC is not the actual impedance, मैंने पहले भी बताया था। सर्ज इंपिडेंस क्या है? Surge is a wave, surge is a wave. Wave का जो वोल्टेज करंट का रेशियो बनता है उसको हम कह देते हैं क्या? Surge impedance. तो ये एक्चुअल इंपिडेंस नहीं होती, it is nothing but the ratio of V and I for a surge, ठीक है। टी प्लस टाइम ही क्यों लें? टी प्लस टाइम बेटा इसलिए क्योंकि देखो जब लाइट टकराएगी, जैसे वेव टकराई किसी पॉइंट से, तो वहां पे रिफ्लेक्शन हुआ, वो हुआ फर्स्ट रिफ्लेक्शन, वो हुआ फर्स्ट रिफ्लेक्शन। अब ये जब वापस जाएगी ना तो इसको इंसिडेंट मान लूंगा, अगली बार फिर ये कहीं और टकराएगी, उसे भी कैसे ट्रीट कर लूंगा? फर्स्ट रिफ्लेक्शन की तरह। यानी हर बार जो वेव एमिट हो रही है ना उसे इंसिडेंट मान के फिर उसका रिफ्लेक्शन और रिफ्रैक्शन पढ़ सकते हो। जैसे ग्लास स्लैब में नहीं देखते थे, पहले एक इंसिडेंट वेव आई, वो ग्लास स्लैब के अंदर घुसी, अब अगले सरफेस के लिए वो इंसिडेंट हो जाती है, फिर उसका रिफ्रैक्शन अलग से पढ़ लेते हैं। सेम चीज मैं कह रहा हूं कि हर बार फर्स्ट रिफ्लेक्शन या फर्स्ट रिफ्रैक्शन की बात कर सकते हो, हर बार जो वेव आगे जा रही है उसको इंसिडेंट मान के दोबारा से फर्स्ट वाला पढ़ लो, ठीक है। चलो भाई, अब यहाँ पे देखो भाई, रिफ्लेक्शन कोएफिशिएंट और रिफ्लेक्शन ये आपको याद रखना है for the case of voltage. Voltage में याद कर लो, करंट की जरूरत नहीं है। ऐसा क्यों? देखो क्या होता है, इंसिडेंट करंट होता है incident voltage by ZC, reflected current reflected voltage by ZC, लेकिन एक minus sign. Transmitted current is transmitted voltage by ZL, क्योंकि वो कौन से मीडियम में जा रहा है, ZL वाले मीडियम में जा रहा है। तो करंट को अलग से स्टडी नहीं करना पड़ता, लेकिन दो फॉर्मूले आपको पता होने चाहिए, one is the reflection coefficient, other is the refraction coefficient for voltage. ठीक है, मैक्सिमम वोल्टेज कितना हो सकता है transmission line में बेटा, वो तो रेटिंग के ऊपर है ना, एक्सक्लैशर मैंने पढ़ाया तो है, EHV लाइन 400 केवी होती है, फिर 765 केवी होता है। टी बेटा अब तो कोई कॉम्प्रिहेंसिव कोर्स आएगा नहीं यूट्यूब पे, अभी तो इस साल तो कुछ नहीं आने वाला फिलहाल में। और रही बात डिजिटल कम्युनिकेशन की फैकल्टी, तो हमारे पास विशाल सर तो हैं, तो हायरिंग की क्या ज़रूरत है। सिंपल सी बात अगर करें, विशाल सर हैं और अनअकैडमी पे सिद्धार्थ सबरवाल सर भी लेते हैं, विष्णु सर भी लेते हैं, इतने सारे टीचर तो हैं। अब देखो बाइफरकेटेड और पैरेलल लाइन, बाइफरकेटेड और पैरेलल लाइन क्या होता है, जब एक transmission line दो पार्ट में आगे डिवाइड हो जाती है, that is said to be bifurcated line. तो यहाँ पे जो ZL होता है ना, बस आपको क्या याद रखना है कि ZL दो इंपिडेंस का पैरेलल कॉम्बिनेशन बनता है Z2 and Z3। बस बेसिक याद रखना, जब वेव एक लाइन से दो लाइन में डिवाइड होती है ना, तो ZL is nothing but parallel combination of Z2 and Z3। बाकी आपका वही ट्रांसमिशन और रिफ्लेक्शन चलेगा जो हमने पहले देखा था। If we get negative power in both braking and generating, why braking mode is not used for power generation? मैं समझा नहीं। नेगेटिव पावर ब्रेकिंग और जनरेटिंग इंडक्शन मोटर में कह रहे हो ना बेटा, क्योंकि ब्रेकिंग मोड में कोई प्राइम मूवर नहीं है, तो ब्रेकिंग मोड में इवेंचुअली मोटर रुक जाएगी, पावर लोगे कहाँ से? जैसे अब क्या होता है, ट्रेन है, ट्रेन में ब्रेक लगाया ना, जो मेट्रो ट्रेन होती है तो सोर्स को पावर देती है, है ना, लेकिन वो कब तक पावर देगी, जब तक ट्रेन रुक नहीं जाएगी। ऐसा तो है नहीं कि पावर देती रहेगी। जनरेटिंग रीजन या जनरेटर की रिक्वायरमेंट क्या होती है, it must continuously supply power. तो दो अलग अलग चीजें हैं ना। गाड़ी में ब्रेक लगाऊँ और उससे मेरी गाड़ी की बैटरी चार्ज हो जाए, तो क्या मैं ये कह सकता हूँ मेरी गाड़ी हमेशा बैटरी चार्ज करने के काबिल है? नहीं, वो सिर्फ उतनी देरी तक चार्ज कर सकती है जब तक गाड़ी में ब्रेक लग रहा है और गाड़ी रुक रही है। और जनरेटर, जनरेटर लगातार पावर जनरेट करके देता है।
बेटा maximum surge voltage as such कोई लिमिट नहीं होती है। चलो अब क्वेश्चन पे आ जाओ, फालतू सवाल छोड़ के। When the load on a transmission line is equal to the surge impedance loading, तब क्या होता है बताओ भाई? जब लोड हमारा सर्ज इंपिडेंस लोडिंग के बराबर होता है, मैंने कल के लेक्चर में पढ़ाया था, क्या आंसर होगा इस क्वेश्चन का बताओ भाई? When the load is equal to the surge impedance loading, तो यहां पे क्या होता है, receiving end voltage is equal to the sending end voltage. यहां पे हम बात करते हैं फ्लैट transmission line की, फ्लैट transmission line, ठीक है, ये हमने पढ़ा था ना। वेवफॉर्म ऑफ फेरेंटी इफेक्ट, कैसी वेवफॉर्म बेटा? अजब गजब से आजकल तुम सवाल पूछने लगे हो। अगला देखो भाई, surge impedance of 50 kilometre long UG cable is 50 ohm, for a 100 kilometre length it will be. कौन सा एनालॉग का क्लास बताओ भाई? अगर 50 किलोमीटर की सर्ज इंपिडेंस 50 ओम है तो 100 किलोमीटर की क्या होगी? Yes, it will be same, ठीक है, it is independent of length, ठीक है जी। अगला सेम टाइप का क्वेश्चन है भाई, 50 माइल का अगर 50 ओम है तो 25 का भी 50 ओम ही होगा, it is independent of the length. अगला भाई, reflection coefficient for a transmission line shown below at P, बताओ जी क्या आएगा? Reflection coefficient for a transmission line shown below at P. Diagram given नहीं था, मैंने बना दिया है। बोलो क्या आएगा रिफ्लेक्शन कोएफिशिएंट, जल्दी से बोलो भाई। The answer will be zero. क्यों? लोड Loading is equal to S I L. जब जब लोड बेटा सर्ज इंपिडेंस होता है, देयर इज नो रिफ्लेक्शन, तब कोई रिफ्लेक्शन नहीं बनता है, इसीलिए आंसर विल बी जीरो। ठीक है, चलो बहुत ही बढ़िया। अगला देखो question, a surge of 20 kV magnitude, ठीक है, 20 kV magnitude travels along a lossless cable towards its junction with two identical lossless overhead line. The inductance and capacitance are 0.4 and 0.5. Overhead line is this. Magnitude of voltage at the junction due to surge. जब जब ये आपसे पूछे ना जंक्शन पे वोल्टेज बताओ, that is the transmitted voltage, क्योंकि क्या होता है बेटा, जंक्शन के लेफ्ट में होती है इंसिडेंट प्लस रिफ्लेक्टेड, वो भी ट्रांसमिटेड के बराबर ही होती है, इसीलिए जंक्शन पे क्या आता है, transmitted voltage. Uh, any special control power system machine crash course, any from you? नहीं बेटा, अभी तो मेरा ऐसा कोई प्लानिंग नहीं है। और Vinay, uh, from this month onward मेरा जो यूट्यूब पे इन्वॉल्वमेंट है वो काफ़ी कम ही रहेगा, है ना। अब मेरा ज़्यादा डेडिकेशन, ज़्यादा जो फोकस है that will be on plus, क्योंकि मैंने इस पूरे ईयर एक चीज़ देखी कि यूट्यूब की जनता जो है फॉर ग्रांटेड ही लेती है, तो फिर भैया क्यों ना उन बच्चों को पढ़ाया जाए जो रेगुलरली आते तो हैं, पढ़ाने में मज़ा भी ज़्यादा आता है, बच्चे भी ज़्यादा होते हैं, सिंसियर भी ज़्यादा होते हैं। अब आप लोगों के पास ऑब्वियसली यार इतना सारा कंटेंट है, यू डोंट केयर कि कौन सा कोर्स लाइव आ रहा है, नया आ रहा है, कुछ फ़र्क थोड़ी पड़ता है। तो ठीक है, आप लोग भी सेटिस्फाइड हैं ऑलरेडी जो रिकॉर्डेड वीडियोस अवेलेबल हैं, तो फिर हम लोग भी सेटिस्फाइड हैं उतना प्रोवाइड करके। क्या आ रहा है, ए आ रहा है। देखें पहले देखो Z C of U G cable निकाल लेते हैं। देखो यूनिट देख लेना, 0.4 है और ये 0.5 है, लेकिन वो मिली है और ये माइक्रो है। 28.28 ZC overhead 1.5, फिर अगेन मिली और माइक्रो 316.22। अब इसमें से किसे ZC लेना है और किसे ZL, ये कैसे डिसाइड करें भाई? ठीक है, कैसे डिसाइड करें? Magnitude of voltage at the junction, magnitude travels along a cable towards its junction with the overhead line. तो सर जो है ना केबल पे चल रहा है लाइन की तरफ, अगर केबल पे चल रहा है लाइन की तरफ तो केबल हुई ZC और लाइन हुई आपकी ZL, समझे? केबल पे चल रहा है लाइन की तरफ, तो जहां से चला है वो होता है ZC और जहां ये जाना चाहता है दैट इज ZL। बात क्लियर हुई? बस यही चैलेंज होता है बेटा इन क्वेश्चनों में ना, ZC और ZL पहचानना। अगर ये पहचान लिया तो सब कुछ हो गया। तो आंसर विल बी ए। बहुत ही बढ़िया, ठीक है, ए। अगला देखो भाई, consider a step voltage of magnitude 1 PU traveling along a lossless line that terminates in a reactor. The voltage magnitude along the reactor at the instant traveling wave reaches the reactor. क्या मैग्नीट्यूड होगा भाई वोल्टेज का जब आपकी ट्रैवलिंग वेव रिएक्टर पे पहुंचेगी? बताइए, what will be the magnitude? 2 PU। बहुत ही बढ़िया भाई। ये जो रिएक्टर होता है इंडक्टर, ये ओपन होता है। ओपन क्यों होता है बेटा? क्योंकि इसका जो ZC होता है ना, रूट एल बाय सी, वो इंफिनिटी को टेंड करता है, इसका C जीरो होता है। तो जब ये ओपन सर्किटेड होता है, in open circuit transmission line V transmitted is twice of V incident, that is 2 PU C. अगला देखो भाई, if a line of surge impedance Z naught is transmitted in an impedance Z, reflection uh, for current and voltage surges are given by. आपको रिफ्लेक्शन कोएफिशिएंट बताना है करंट और वोल्टेज दोनों के लिए। करंट का बताओ और वोल्टेज का भी बताओ। अगर Z naught की लाइन है और Z में टर्मिनेट हो रही है, बताओ भाई, फटाफट से बोलो भाई सभी लोग, क्या आ रहा है? ये आएगा B, ठीक है। रिफ्लेक्शन कोएफिशिएंट वोल्टेज का होता है ZL minus ZC by ZL plus ZC, और करंट का इससे उल्टा होता है क्योंकि रिफ्लेक्टेड वोल्टेज और करंट अपोजिट होते हैं। तो आंसर विल बी बी। रिफ्लेक्शन और ट्रांसमिशन कोएफिशिएंट ये नहीं पूछ रहा, ये रिफ्लेक्शन कोएफिशिएंट ही पूछ रहा है, एक करंट के लिए और एक वोल्टेज के लिए। लास्ट भाई, a traveling wave due to lightning with an incident voltage V travels along a lossless overhead line of surge impedance 400 and enters a cable of surge impedance 40. What is the voltage entering the cable? तो देखो लाइन में चल रही है, केबल में घुस रही है, तो केबल में कितनी घुसेगी ये पूछा, यानी कि ट्रांसमिटेड वोल्टेज पूछा है। तो कैसे निकालोगे? बहुत इजी है भाई।
इंसिडेंट वोल्टेज है V, यहां केबल की जो इंपिडेंस है ना वो लोड का काम करेगी क्योंकि लाइन से केबल में जा रही है, तो ये आ जाएगा टू वी बाई इलेवन सी। बहुत ही बढ़िया भाई, तो दैट्स ऑल। और बेटा अगर आपको पूरा इलेक्ट्रिकल मेरे साथ रिवाइज करना है तो जल्दी से Unacademy प्लस ज्वाइन कर लो। मेरा सिग्नल सिस्टम का क्रैश कोर्स स्टार्ट हो रहा है फ्रॉम एट्थ ऑफ नवंबर, फिर ट्वेंटी सेकेंड नवंबर से कंट्रोल सिस्टम का क्रैश कोर्स आएगा, उसके बाद छह दिसंबर से इलेक्ट्रिकल मशीन का। तो मैं आपको सारे इलेक्ट्रिकल के सब्जेक्ट जनवरी तक रिवाइज करा दूंगा और यहां से फिर आपकी इलेक्ट्रिकल की प्रॉब्लम सॉल्विंग पे कमांड बहुत अच्छी हो जाएगी। डेफिनेटली ये कोर्स आपकी रैंक में ट्वेंटी ट्वेंटी फाइव मार्क्स जोड़ सकता है। और अगर किसी का डिजिटल पेंडिंग है तो शंकर सर कॉम्प्रिहेंसिव कोर्स करा रहे हैं, उसको ज्वाइन करो। अदर देन दिस बेटा आप आर आई बी भी ज्वाइन कर सकते हो सिद्धार्थ सर का, जहां सिग्नल का रिवीजन कराया जा रहा है। और प्लस पे आने के क्या बेनिफिट है, लाइव और रिकॉर्डेड दोनों क्लासेस मिलती हैं, कॉम्प्रिहेंसिव और क्रैश कोर्स, डेली असाइनमेंट, हर संडे टेस्ट और सारे डाउट्स का वीडियो सोल्यूशन आपको मिलता है बेटा आस्क का डाउट में। और ऊंची उड़ान भरनी है तो आइकॉनिक के लिए जाओ, वहां ये सब के साथ एक पर्सनल कोच मिलेगा जो खुद एक टॉपर होगा, वो पूरा टाइम टेबल बनवाएगा। टीचर्स आपको मोटिवेट करेंगे in the study booster session, you will get separate test analysis, study material, dedicated doubt instructor, और यहां पे आप कोड लगा सकते हो अंकित ईएसई, जिससे मिलेगा immediate discount and you will come under my personal guidance. और बेटा 23 की तैयारी अगर कर रहे हो तो 1 ईयर का सब्सक्रिप्शन ले लो, और 22 की कर रहे हो तो 4 मंथ्स का ले लो, सस्ता पड़ेगा, जिसमें पूरा रिवीजन कर सकते हो। और बेटा आइकॉनिक के लिए जाते हो तो आइकॉनिक के प्राइसेस बढ़ चुके हैं, 6 मंथ्स का हो गया 42,000, 12 मंथ्स का 56, 18 मंथ्स का 72 और 24 मंथ्स का 83। लेकिन इसको अपने करियर में एज अ इन्वेस्टमेंट आप देखो कि आपने जो इन्वेस्ट किया उसका मल्टीपल टाइम्स आप अर्न कर पाओगे। और इस संडे कॉम्बैट होगा बेटा, कॉम्बैट में सभी बच्चे अटेंड करें। यहाँ पे अपने टैलेंट को आप जज कर सकते हो, अपनी तैयारी को जज कर सकते हो। अच्छा करोगे तो you will also get discount on Unacademy subscription. ये मेरी अनअकैडमी प्रोफाइल है, फॉलो कर लेना, यहाँ मुझे मैसेज भी कर सकते हो। This is the Telegram channel जहां हम डेली क्विजेस कराते हैं, उनका पार्ट बने और यहाँ पे आप मचा सकते हो। Thank you everybody, like share subscribe जरूर करें। और श्रेष्ठ ट्वेंटी फर्स्ट दिसंबर को पावर इलेक्ट्रॉनिक्स खत्म हो जाएगा, तो मिलते हैं बेटा आप दिवाली के बाद। Happy Diwali to all of you बेटा। May the festival of light bring light into your careers, into your life and you all enjoy. तो कल का दिन एंजॉय करो, परसों से फिर इसी तरीके से ताबड़तोड़ तैयारी स्टार्ट करेंगे। Let's crack it.